दोस्तों नमस्कार। दिसंबर महीने में लगाई जाने वाली सब्जियां। दोस्तों दिसंबर महीना ही एक ऐसा महीना है जिसमें हम 15 से 20 प्रकार की सब्जियां लगा सकते हैं और उन सब्जियों से ज़बरदस्त मुनाफा ले सकते हैं, क्योंकि दिसंबर महीने में हम कुछ सब्जियों की गेती व कुछ की पछेती खेती भी कर सकते हैं। लेकिन आज केवल उन चुनिंदा सब्जियों की बात करेंगे जिससे किसान का प्रॉफिट अच्छा होगा तथा भाव व डिमांड अच्छे होने से ज़बरदस्त फायदे की सब्जी वर्गीय फसल होगी। यदि आप उन सब्जियों को दिसंबर महीने में लगाते हैं तो आइए जानें। नंबर वन पर मिर्ची की खेती करें। यदि जिस किसान भाई ने मिर्ची की नर्सरी नहीं लगाई तो लगा ले और दिसंबर महीने में 10 तारीख तक लगा दे, क्योंकि इस समय की लगी हुई मिर्ची से उत्पादन अच्छा होगा और भाव व डिमांड भी अच्छे होंगे। यदि थोड़ी सी देखभाल सही की तो, क्योंकि ये फसल लंबे समय तक पैदावार देती है जिससे अधिक लाभ होगा। इस समय लगी हुई मिर्च के भाव भी ज़्यादा मिलते हैं। बस अप्रैल और मार्च में मिर्ची के भाव पाँच से लेकर के दस रुपये तक ही रह जाते हैं, लेकिन शुरुआती व लास्ट वाले भाव अच्छे मिलेंगे जिससे आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद टमाटर की खेती करें। दोस्तों इस समय का लगा हुआ टमाटर जब हार्वेस्टिंग के बाद बाज़ार में जाएगा तब इसकी अच्छी खासी डिमांड होगी। यदि डिमांड है तो भाव भी अच्छे मिलेंगे। इसकी भी नर्सरी तैयार करके मैट बना करके अपने इलाके के मुताबिक बीज का अच्छा चुनाव करके लगाएं। टमाटर में एक झुलसा रोग आता है, उसके लिए एक गिलास पानी प्लस एक चम्मच बेकिंग सोडा प्लस एक चम्मच तेल, रिफाइंड तेल प्लस थोड़ी सी मात्रा में हल्की सी साबुन मिला करके इसका घोल बनाए और फिर इसको छिड़काव कर दे तथा दोबारा पंद्रह दिन में इसको रिपीट कर दे। यदि इससे भी नहीं होता है तो फिर लस्सी प्लस राख प्लस गुड़ का घोल बना करके स्प्रे कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बैंगन की खेती करें। दोस्तों इस फसल को भी हम हल्के में नहीं लेते।
कई बार इसको ऐसे ही समझ करके नहीं लगाते, लेकिन इसकी भी नर्सरी तैयार करके मैट पर लगाएँ। बैंगन की उन्नत किस्म के आधार पर 200 से 600 क्विंटल की पैदावार प्रति हेक्टेयर के हिसाब से होती है। यदि बाज़ार में उस समय बीस रुपये के जी के हिसाब से भी बिकता है तो काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके बाद फूल गोभी व पत्ता गोभी की खेती करें। दिसंबर महीने में ये पछेती फ़सल के रूप में लगाई जाती है और जब आप हार्वेस्टिंग के बाद बाज़ार में जाएँगी, तब इसकी काफ़ी अच्छी डिमांड होती है। यदि उस समय 20 से 30 रुपए केजी भी मिलता है तो भी यह किसान के लिए फ़ायदे का सौदा है। इसके बाद प्याज की खेती कर सकते हैं। ता इस समय प्याज की नर्सरी तैयार करें और दिसंबर महीने में खेती की जुताई व खाद डाल करके लगाते हैं तो दोस्तों ये किसान के लिए काफ़ी मुनाफा दिलाने वाली सब्ज़ी मानी जाती है, क्योंकि हार्वेस्टिंग के समय यदि भाव कम है तो कुछ समय रोक के भी बेच सकते हैं। प्याज में कोई ख़ास बीमारी नहीं होती, तना सड़न आती है, उसमें ट्राइकोडर्मा डालें तथा पानी आवश्यकता के अनुसार ही दें। प्याज की पूरी साल डिमांड रहती है, सो भाव भी 40 से 50 केजी के रहते हैं, सो फ़ायदेमंद मानी जाती है। इसके बाद खीरा की खेती करें, यह अगेती फ़सल होगी। इस समय का लगाया हुआ खीरे को यदि पाले से बचा लिया तो काफ़ी फ़ायदा होगा। बस बीज का सही चुनाव करके नर्सरी तैयार करके मैट पर लगाएँ। यह 30 से 40 दिन में फ़सल तैयार हो जाती है और हार्वेस्टिंग के बाद बाज़ार में ले जाएँगे, तब इसके भाव भी 30 से 40 रुपए से कम नहीं होगा। तो भी यह आपके लिए ज़बरदस्त फ़ायदेमंद होगी, क्योंकि इसकी डिमांड पूरी साल रहती है। इसके बाद आप धनिया पालक की खेती कर सकते हैं, इनकी डिमांड व भाव हमेशा रहते हैं। दोस्तों, यदि भाव अच्छा मिला तो यह काफ़ी फ़ायदेमंद होती है और यदि नॉर्मल चला तब भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि इनकी तीन से चार कटाई कर सकते हैं और पूरी साल चलती रहती है। खर्चा इसमें कम आता है, आमदनी ज़्यादा होती है। यह किसान के लिए अच्छा कमाई का साधन है।
इसके बाद दोस्तों, दिसंबर महीने में 20 तारीख तक मूली लगा सकते हैं। इसमें भी कोई ख़ास बीमारी नहीं आती और यह फसल किसान के लिए कम खर्चा और आमदनी ज़्यादा वाली मानी जाती है। और ये अपना तो खर्चा निकालती है, लेकिन जो बाकी फसलों में कम प्रॉफिट हुआ है उसको भी पूरा कर देती है। धन्यवाद।